कई बार दोस्तों के साथ बैठे हुए, घर परिवार के सदस्यों के साथ चर्चा करते हुए व्यक्ति कहता है कि हम जिस कामकाज में हैं उसमें इतना आनंद नहीं है। लाइन तो उस व्यक्ति ने सही पकड़ी है। घर परिवार ने उस मित्र को वो काम पकड़ा दिया, बहुत अच्छे से चल रहा है, कोई दिक्कत और दुविधा नहीं। उस व्यक्ति ने बाहर जाने का निर्णय सही समय ले लिया था और आज देखो जिंदगी कुछ और है, कहाँ से कहाँ पहुँच गया है। व्यक्ति ऐसी बातों को करते हुए कई बार अपने कामकाज को एक निचले स्तर पर देखने का प्रयत्न करता है। एक बार हम जहाँ पर भी हैं, रुक कर देखा जाए, पीछे मुड़ा जाए, तो ये मालूम चलेगा कि जो मटेरियलिस्टिक लग्जरी जीवन के भीतर हासिल की है, जो भी यश और मान के सिरे अपने जीवन के भीतर यहाँ निरंतर निकल कर आए हैं, उसके पीछे वजह है जो कर्म हमने किया है, जिस कामकाज के साथ में हम जुड़े हैं वो ही है। भले ही बच्चों की शिक्षा हो, घूमना फिरना हो, घर परिवार की और ज़रूरतों को पूरा करना हो, कामकाज वो सब कुछ देने वाला होता है। और जिस दिन व्यक्ति अपने कार्य के प्रति सम्मान खो बैठता है, उस दिन उस कार्य से तारतम्य भी खो बैठता है। उसमें सिर्फ उसको कमियां ही नजर आती है, दूसरों के कार्य बेहतर और स्वयं जो कामकाज कर रहे हैं उसमें हीन भावना ग्रसित होती चली जाती है। कार्य क्षेत्र में कुछ भी एड ऑन करना अलग बात है, परंतु अपने कार्य में कुंठा ग्रसित होते हुए प्रत्येक दिन खुद को नकारात्मक करते चले जाना बिल्कुल अलग बात है। आप पाएंगे कि जिस कामकाज में हम हैं उसी कामकाज में कोई और व्यक्ति विशेष एक अच्छी सफलता का आयाम छू रहा है। एक बार उससे मिला जाए, उसके माइंडसेट के साथ में जुड़ा जाए। दशाएं अपने प्रभाव को पूर्णतया जीवन के भीतर रखती है, परंतु जब व्यक्ति के लिए दशाओं का प्रभाव संघर्ष भरा हो, वो कितना अड़िग है, कितना तन कर खड़ा है, निर्भर वहाँ करता है, उपासना पद्धतियों के साथ किस तरह से है, वहाँ से उसके भीतर की संवेदनाएं जागृत होती है। और जब सकारात्मकता ऐसे समय में मिश्रित हो जाती है तो व्यक्ति संघर्ष भरे समय से भी पार पा जाता है, गलत निर्णय लेने वाला नहीं होता। अन्यथा हम भले ही जॉब में हैं, बिजनेस में हैं, प्रोफेशनल लाइफ में कोई भी एक्वेंटेंसेस एस्टेब्लिश करके चल रहे हैं, मन के भीतर जब भी ये भाव आने लगते हैं कि हम जिस कामकाज में वो ठीक नहीं है, यकीन मानिए वहीं से एक अलग पतन की शुरुआत हो जाती है। और जब भी व्यक्ति रुचि जागृत करता है, उसको नयापन मिलता चला जाता है, और क्या नया करूँगा, कैसे बढ़ने वाला हूँगा, वहीं से ये यात्रा जीवन रूपी यात्री को बहुत कुछ प्रदान करने वाली हो जाती है। इसी वजह से अपने कर्म के प्रति पूर्णतया निष्ठा रखना, उसका आदर मान रखना, जो वहाँ से हासिल हो रहा है उसको सरमाथे बिठा कर रखना, ये सबसे महत्वपूर्ण स्थिति है। और वहीं से व्यक्ति अपने यात्रा में एक ताजगी भी अनुभव करने वाला होता है।
बहरहाल इन सारी ही बातों के बाद हम आपके समक्ष 18 मई 2023 का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां मेष राशि स्थान में, अश्विनी उपरांत भरणी नक्षत्र परिधि आधार गुरुवार रहेगा। ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष चल रहा है और हम दैनिक राशिफल की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। व्यापारिक जीवन में उत्साह आज बना रहेगा। सुबह की ऊर्जा कई निर्णायक कार्यों को पूरा करवाने में सक्षम है। स्टॉक मार्केट में आज मॉर्निंग टाइम आपके लिए बेटर प्रपोर्शंस लेकर आ रहा है, जिसके साथ में जीवन यात्रा को जोड़कर आप खुद के लिए आर्थिक लाभ लेकर आ सकते हैं। स्वास्थ्य में पुनः अब यहाँ मजबूती रहने वाली रहेगी। रचनात्मक क्षेत्र विशेष में वृद्धि के प्रतिमान आपके लिए यहाँ पर बने हुए हैं। सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि है। गृहस्थ पक्ष के साथ जो छोटी छोटी बातें मन को अटकाव दे रही थी, उससे हटकर अब आप आगे की यात्रा तय करेंगे और वहीं किसी भी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हैं। आज अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर आपके लिए है। कोई भी तरीके की चर्चा जो निर्णायक स्तर पर हो व्यापारिक जीवन में वो सामने है, अपने साथ फैक्ट कैरी कीजिएगा। कैसे कौन सा कार्य आप पूरा करेंगे वो रूपरेखा बनाकर चलिएगा। ये मूल मंत्र अपने साथ में स्थापित करने का प्रयत्न करने की ज़रूरत पूर्णतया रहेगी। वृषभ राशि, यहाँ खर्चों पर नियंत्रण रखने का पुरजोर प्रयास करें। सबसे पहला निवेदन ये, विदेश संबंधी कार्यों में आपके लिए यहाँ आर्थिक फायदों की स्थितियां बनी रहेगी। तो वहीं एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में भी आप कुछ नयापन करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत और दुविधा नहीं है। यहाँ आपके लिए फाइनेंशियल बर्डन की स्थितियाँ सामने आ सकती है, उस पर कैसे नियंत्रण लेकर आना है ये भी याद रखें। एक तरफ संघर्ष की स्थितियाँ, दूसरी तरफ आपके नए कामकाज के सिरे, सब कुछ इस दिवस में मौजूद है। हम कैसे पोजीशंस को मेंटेन करते हैं ये हम पर डिपेंड करेगा। नौकरी पेशा जीवन में भाग्य का सहयोग उस स्तर पर नहीं है जैसा आप चाहते हैं, इसी वजह से निर्णय में सावधानी बरतिएगा। अकेले स्तर पर कोई भी डिसीजन लेना है तब भी थोड़ा सा समय लगाने वाले आप रहें। शत्रु पक्ष आज हावी नहीं है। स्टॉक मार्केट और रियल एस्टेट के साथ में जुड़े हुए हैं तो रोटेशन में बहुत ज़्यादा संभलें। वहीं मिथुन राशि, सर्वप्रथम लाभ की स्थितियों में आज व्यापारिक जीवन में वृद्धि बनी हुई है। नए लोगों के साथ मिलता चला जाएगा, पुराने लोगों के साथ संबंध और गहरे होते चले जा रहे हैं। समय बिताना संबंधों में आज आपके लिए नए अनुभवों की थाती बनकर सामने आएगा। लेखन संबंधी कामकाज आपको व्यवस्थित करता चला जा रहा है।
सिचुएशनल बेसिस पर वर्किंग पोजीशंस में अवेयर रहिएगा, उससे बहुत कुछ सामने आने वाला रहेगा। अपनी क्षमताओं पर व्यवस्थित स्थितियां निर्मित करके चलें। कम्युनिकेशन में आप रिएक्टिव होने से बचिएगा और वहीं मानसिक सुख में आपके लिए वृद्धि के प्रतिमान पूर्णकालिक तौर पर बने हुए हैं। भूमि संबंधित कामकाज हो या फिर स्टॉक को रिलेट करता हुआ कोई भी डिसीजन, उसमें आज दोपहर का समय आपके लिए अति विशिष्ट कहा जा सकता है। उसमें भी दो बजे के बाद के समय को आप खुद के लिए बहुत बेहतर मानकर चलिएगा। कर्क राशि, दशम भावस्थ चंद्रमा की वजह से आपके भीतर की ताकत देखते ही बनती है। आजीविका का कोई भी नया माध्यम विकसित करना है, ये दिवस आपके लिए ऊर्जावान है। मानसिक और शारीरिक दृढ़ता बहुत अच्छे से आपके साथ साथ है और इसी दृढ़ता की वजह से आप अपने लिए आज के दिवस को कार्य संपन्नता के साथ में निरंतर देखते चले जाएंगे। एक प्रमुख निवेदन ये भी कि आज आपको एकांत की आवश्यकता होगी। ये एकांत मन के भीतर की संतुष्टि का संवाहक आधार बनकर सामने आएगा। हालांकि मस्क्यूलर पेन से संबंधित समस्याओं से सावधानी बरतिएगा। नौकरी हो चाहे व्यापार, जो बातें कई बार छोटे-छोटे अटकाव को यहाँ सामने रखती है, उससे दूरी बनाने की पूरी-पूरी आवश्यकताएं आपके लिए यहाँ पर बनी हुई हैं। ये भी प्रमुख निवेदन। सिंह राशि, व्यापारिक जीवन में लोगों के साथ तारतम्य देखते ही बनता है। जिन कार्यों को लेकर शंकाएं बनी हुई थी, होगा या नहीं होगा, वहां पूर्णता के द्वार आपके सम्मुख मौजूद हैं। लेखन संबंधी कामकाज आपको व्यवस्थित करता चला जाएगा, यानी कि आप किसी पब्लिशिंग हाउस की ओर जाना चाहते हैं, अपनी किताब को छपवाने की ओर किसी और सिरे में अग्रसर हैं, वहाँ पर भी आपके लिए बेहतरी। यहाँ पर आध्यात्मिक चिंतन में आपके लिए वृद्धि के प्रतिमान रहने वाले होंगे। और वहीं यात्राएं जो सामने हैं वो आपके लिए नवीन विकल्पों को निरंतर रखती चली जा रही है, उसके साथ और अधिक ऊर्जावान होकर चलने का प्रयत्न करें। सूर्य उपासना के साथ दिवस की शुरुआत करना, तो वहीं किसी निर्णायक कार्य की ओर जा रहे हैं तो गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करते हुए अपनी इस दिवस की यात्रा को आगे बढ़ाएं। हालांकि सुबह सुबह जो कार्य आपने हाथ में ले लिए और दो से तीन घंटे उसमें निरंतरता रख दी, तो उसके बेनिफिट आपके लिए देखते ही बनेंगे। कन्या राशि, सर्वप्रथम अष्टम भावस्थ चंद्रमा की स्थितियां हैं, इसी वजह से मन के भीतर की घबराहटों से मुक्त होकर चलें। जो संशय, जो भय सामने आया है, सबसे पहले उसको दूर हटाने का प्रयत्न कीजिएगा। कम्युनिकेशन में छोटे-छोटे कॉन्फ्लिक्ट्स को दूर रख कर चलने का प्रयत्न करें। यहाँ विदेश संबंधी कार्यों में व्यवस्थित वृद्धि आपके समक्ष आती चली जाएगी। तो वहीं जो आप अपनी क्षमताओं पर विश्वास करके चलते हैं, वहाँ से आप खुद को धोखा देने वाले बिल्कुल भी नहीं रहेंगे।
जो स्वास्थ्य में लंबे समय से दुविधाएं बनी हुई थी अब वो अधिक परेशान कर रही है, तो प्रॉपर बेसिस के ट्रीटमेंट की ओर जाने का प्रयत्न ज़रूर कीजिएगा। ये भी प्रमुख निवेदन आपसे यहाँ करना चाहेंगे। और साथ ही साथ फाइनेंशियल बर्डन्स को दूर हटाने के लिए जो कई बार व्यक्ति वैकल्पिक व्यवस्थाएं करता है, यहाँ से लिया वहाँ दिया और पहुँचे अधिक गड्ढे में, ऐसी अवस्थाओं से आप पूर्णतया बचते चले जाएं। तुला राशि, व्यापारिक जीवन में सप्तम भावस्थ चंद्रमा की वजह से आपकी ऊर्जा देखते ही बनती है। कामकाजी जीवन के अंदर जो लोग लंबे समय से आपके प्रति नकारात्मकता की भावना रखे हुए थे, अब वो काफ़ी हद तक दूर हटने वाले रहेंगे। आर्टिस्टिक फील्ड में आपके डेवलपमेंट्स देखते ही बनते हैं, तो वहीं पर आकस्मिक धन लाभ के योग आज आपके साथ साथ चल रहे हैं। गृहस्थ पक्ष की ओर से सुखद खबरें मिलने की उम्मीद है। जो सलाह करियर को लेकर मित्रों की ओर से तथा घर परिवार की ओर से मिल रही है, ये कहकर उस सलाह को नज़रअंदाज नहीं करें कि हम ज़्यादा अनुभवी हैं, इस क्षेत्र विशेष में हमारा अनुभव परवान चढ़ चुका है, ये क्या सलाह देंगे। ऐसी अवस्थाओं से दूरी बनाएं। और ये भी याद रखें कि आज आपने कोई भी कमिटमेंट यहाँ कामकाजी जीवन में करके रखा हुआ है तो पूरी ही निष्ठा के साथ उसके निभाव की ओर बढ़ने का प्रयत्न आप ज़रूर करते चले जाइएगा। वृश्चिक राशि, सर्वप्रथम षष्ठ भावस्थ चंद्रमा की स्थितियां हैं। मन के भीतर की घबराहटों से मुक्त होकर अब आप निरंतर आगे की यात्रा को तय करने वाले होंगे। एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में बेटरमेंट है, तो वहीं पर नौकरी पेशा जीवन में फ्रस्ट्रेशन निकल कर आती है, टारगेट को लेकर क्लैशेस निकल कर आते हैं और वहीं कई बार व्यक्ति आपा खो बैठता है। ऐसी अवस्थाओं से खुद को सावधान रखने की पूरी पूरी ज़रूरत आपके लिए रहेगी। और ये भी याद रखें कि कम्युनिकेशन में रिएक्टिव बिल्कुल भी नहीं होना है। दोपहर के समय अंतराल में आता हुआ आलस्य या किसी भी कामकाज को टालने की प्रवृत्ति यहाँ मध्य सिरे के साथ में आपके लिए कामकाज में दुविधाएं लेकर आने वाला क्रम बन सकता है। यानी कि जो भी कार्य हाथ में ले लिया है पूरे ही उत्साह के साथ उस ओर रहने का प्रयत्न कीजिएगा। धनुराशि, यहाँ पंचम भावस्थ चंद्रमा की स्थितियां हैं, इसी वजह से मन के भीतर की घबराहटों से मुक्त रहकर चलने का प्रयत्न करें और वहीं सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में आपके लिए वृद्धि आज के दिवस में बनी रहेगी। किसी भी इंटरव्यू कॉल की तरफ जा रहे हैं, आज सुबह एकांत का सहारा जरूर लें। क्या होगा, कैसे होगा, नहीं होगा तो क्या होगा और हो गया तो कहाँ पहुंचेंगे, इन सारी ही दुविधाओं से आज के दिवस में मुक्त रहने की आवश्यकता है। खुद को जितना फ्लेक्सिबल आप रखेंगे उतने ही बेहतर परिणाम आप स्वयं के लिए लेकर आते चले जाएंगे। और वहीं इच्छा शक्ति का भाव दूर दूर तक भी आपके साथ में नहीं है। ये एक अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर यहाँ साथ साथ में चलता चला जा रहा है।
इस एक आभा को भी स्वयं के साथ आप स्थापित ज़रूर करें। किसी रिलेशन के साथ में चल रहे हैं तो अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर्स आपके साथ बने रहेंगे। वहीं पर जो लाभ लंबे समय से अटके हुए थे अब वो पुनः आपके समक्ष आते चले जा रहे हैं। मकर राशि, शनिदेव प्रधान राशि के जातकों के लिए बेसलेस फियर की अप्रोच सामने निकल कर आ सकती है। वहां से सावधानी बरत कर चलें तो वहीं भाग दौड़ के मध्य भी खुद को जितना आप स्थिर रख सकते हैं उतना अच्छा है। मैन्युफैक्चरिंग और इंडस्ट्रियल वर्क संबंधी पोजीशंस के साथ में और अधिक पॉजिटिविटी आपके लिए आती चली जाएगी। और वहीं हृदय संबंधी रोगों से सावधानी बरतिएगा। खान पान पर भी नियंत्रण की ज़रूरत है, अन्यथा अपच जैसी स्थितियां हो सकती है। आपके लिए यहाँ पर कोई भी व्यक्ति विशेष कॉन्स्पिरेसी जैसी अप्रोच क्रिएट करता हुआ नजर आ रहा है। लग रहा है कि ये उलझा सकता है। हम वहां से कैसे खुद को सावधान करेंगे, ये विचारशीलता अपने साथ लेकर चलिएगा। और वहीं कोई भी आज इंटरव्यू कॉल सामने है, ये याद रखें कि प्रिपरेशन पर बहुत ज़्यादा बल देकर चलने की ज़रूरत रहेगी। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, यहाँ तृतीय भावस्थ चंद्रमा पूरे तरीके से ऊर्जा के साथ में आप चल रहे हैं। यात्राएं बेहतरी लेकर आ रही है। कार्य क्षेत्र में वृद्धि निरंतर तौर पर आपके साथ में बनी हुई है। और वहीं पर जो संकल्प आपने किसी भी कामकाज के साथ में ले लिए हैं, आज उन्हीं संकल्पों के बूते आप अपने लिए और अधिक बेहतरी देखते चले जाएंगे। ये भी याद रखें कि सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि पूर्णकालिक तौर पर है। गृहस्थ पक्ष के साथ में यह संभावनाएं निरंतर बढ़ती चली जा रही हैं। ये भी एक अलग स्थिति आपके साथ में निक्षेपित रहने वाली रहेगी। और वहीं आज एकांत के साथ में कुछ समय ज़रूर बिताइएगा। अगले दिवस में शनिदेव जयंती विशेष है, तो हम आज के दिवस में खुद को एकांत के साथ रखते हुए हनुमंत उपासना के निष्ठा को कैसे भीतर प्रविष्ट करवा पाते हैं, ये प्रयास आप ज़रूर करने वाले रहें। मीन राशि, यहाँ द्वितीय भावस्थ चंद्रमा की स्थितियां हैं। इसी वजह से मन के भीतर जो बोझल आधार थे अब वो हटते चले जा रहे हैं। आपके लिए रिसर्च संबंधी कामकाज में बेटरमेंट रहेंगे। और वहीं जो अटकाव लंबे समय से बने हुए थे वहाँ से पुनः आप फ्लॉलेस होने वाली पोजीशंस के साथ में कंटिन्यूअस नोट को लेकर चल रहे हैं। ये याद रखने की आवश्यकता है कि आपके लिए यहाँ पर जो लाभ के सिरे हैं उसमें वृद्धि तो है ही, और इसी के साथ में आकस्मिक स्तर पर किसी व्यक्ति विशेष की मदद के भी क्रम सामने आते हैं, तो हम खुद को बहुत अधिक पशुपेश में नहीं डालें। मदद करनी है, ईश्वर ने गुंजाइशें दी है, उस ओर बढ़ने का प्रयास कीजिएगा। संध्या समय अंतराल में वाहन चलाते वक्त अत्यधिक सावधानी बरतने का प्रयत्न आप करते चले जाएं। और वहीं पर हनुमंत उपासना के साथ में दिवस की शुरुआत करना, क्योंकि साढ़े सात का प्रथम प्रवास क्रम है, अगले दिवस में शनिदेव जयंती विशेष है, तो क्रम आज से ही बनाकर चलना आपके लिए अच्छा है।
तो ये था 18 मई 2023 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होने का प्रयत्न करते चले जाएंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।